नमस्कार, मैं AASTHA KUKREJA एक बार फिर आप सभी का आपके अपने मंच padhlo india में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। बच्चों, हम लोग हमारे हिंदी अध्याय के पहले जो चार पाठ हैं उनको हम पूरा कर चुके हैं और आज क्योंकि एक नए दिन की शुरुआत है तो एक नया ही अध्याय हम शुरू करेंगे, तो जिसका शीर्षक रहेगा EK Kam। तो आज हम जो कविता पढ़ने जा रहे हैं उसका शीर्षक रहेगा EK Kam और जिसके रचयिता रहेंगे रघु विष्णु खरे जी। और विष्णु खरे जी का जो जन्म है हमें वो भी याद रखना है और उनकी मृत्यु का समय जो है हमें वो भी याद रखना है। तो कविता पर जाने से पहले हम हमेशा की तरह पहले कवि के जीवन परिचय की बात करेंगे और उसके बाद फिर जो है हम अपने कविता पर जाएंगे। तो एक बारी हम परिचय के साथ शुरू करते हैं। लेखक का जीवन परिचय, उसका पहला जो बिंदु रहेगा वो रहेगा परिचय का। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे परिचय के साथ। विष्णु खरे जी जो थे उनका जन्म छिंदवाड़ा, छिंदवाड़ा एक नाम की जगह है, कहाँ पर है ये? ये मध्य प्रदेश में है। तो छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश की एक जगह, वहां पर इनका जन्म हुआ था। और इन्होंने क्रिश्चियन कॉलेज जो ये होते हैं इनका इंदौर से उन्नीस सौ तिरसठ में उन्होंने अंग्रेजी साहित्य में एमए किया था। यानी कि जो विष्णु खरे जी जो थे, अगर उनकी मैं बैकग्राउंड की बात करूं तो उनकी वो जो बैकग्राउंड थी वो अंग्रेजी साहित्य से जुड़ी हुई थी। उसके बाद उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ तिरसठ में दैनिक इंदौर समाचार में उप संपादक, मतलब जो इंदौर में जो समाचार पत्र लोगों के घरों तक पहुंचाए जाते थे उन समाचार पत्रों में उन्होंने जो है उप संपादक के रूप में कार्य किया। उसके बाद उन्नीस सौ तिरसठ से लेकर उन्नीस सौ पिचहत्तर तक मध्य प्रदेश और दिल्ली के महाविद्यालयों में अध्यापन से भी जुड़े। यानी कि उन्होंने उसके बाद मध्य प्रदेश और दिल्ली इन दो जगहों के जो कॉलेजेस थे उसमें जो है उन्होंने टीचिंग भी करी। और उसके बाद उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ सड़सठ में लघु पत्रिका व्यास का संपादन किया। और उसके बाद जो है छियासठ से लेकर सड़सठ एक साल के बीच में उनकी एक जो छोटी पत्रिका आई जिसका नाम था व्यास, उसका उन्होंने संपादन किया। ये इनका थोड़ा सा जीवन परिचय था। उसके बाद उन्नीस सौ छिहत्तर से लेकर उन्नीस सौ उन्नीस सौ छिहत्तर से लेकर उन्नीस सौ चौरासी तक साहित्य अकादमी में उप सचिव कार्यक्रम के पद पर पदासीन रहे। मतलब जहां पे साहित्य से जुड़े हुए काम होते थे वो वाली अकादमी में वो उप सचिव के रूप में जो है उन्होंने कार्य किया। और उन्नीस सौ पचासी से नव भारत टाइम्स में प्रभारी कार्यकारी संपादक के पद पर कार्य किया। नव भारत टाइम्स जो है आज भी जो एक ऐसा अखबार है जो आज भी घर घर में बहुत ही ज्यादा इतना शौक से पढ़ा जाता है और ज्यादातर इसके जो लोग हैं इसको पढ़ना चाहते हैं, तो बहुत फेमस और प्रसिद्ध है ये जो नव भारत टाइम्स है। तो इसमें उन्होंने जो है कार्यकारी संपादक के पद पर कार्य किया है।
उसके बाद लखनऊ संस्करण तथा रविवार्य नव भारत टाइम्स हिंदी और अंग्रेजी टाइम्स ऑफ इंडिया में भी उन्होंने जो है संपादक कार्य किया है। यानी कि अगर मैं ये कह दूं कि शुरू से ही उनका कभी किसी अखबार के साथ, कभी किसी पत्रिका के साथ या फिर महाविद्यालय के साथ जो उनका संपादन कार्य था वो लगातार चल रहा था। उसके बाद उन्नीस सौ तिरानवे में जयपुर नव भारत टाइम्स के संपादक के रूप में उन्होंने कार्य किया, यानी कि उन्होंने जयपुर के भी नव भारत टाइम्स में कार्य किया। और इसके बाद जवाहरलाल नेहरू स्मारक संग्रहालय तथा पुस्तकालय में दो वर्ष वरिष्ठ अध्येता रहे थे, जिसको हम ये बोलते हैं सीनियर टीचर जो होते हैं वो वहां पर रहे थे। कहाँ पर? जवाहरलाल नेहरू स्मारक एक संग्रहालय में, वहां पर जो है वो एक वरिष्ठ अध्येता रहे थे। और उसके बाद स्वतंत्र लेखन तथा अनुवाद कार्य में रत हैं, यानी कि उसके बाद से उन्होंने जो है अपना स्वतंत्र लेखन किया और ट्रांसलेशन जो है उन्होंने वो शुरू कर दी। किसी भाषा, एक भाषा दूसरी भाषा में जो अनुवाद है उन्होंने फिर वो शुरू किया अपना। तो यहाँ पर उनका थोड़ा सा परिचय था। उसके बाद उनके जीवन में उन्होंने कौन-कौन सी रचनाएं रची थी, हम एक बार उसके बारे में पढ़ेंगे। औपचारिक रूप से उनके लेखन प्रकाशन का आरंभ 1956 से हुआ, यानी कि अगर हम ये कह दें कि वैसे वो लिख तो रहे थे लेकिन औपचारिक रूप से जो वो सबके सामने आए थे वो 1956 में आए थे। और उनका जो पहला प्रकाशन था वो टी एस इलियट का अनुवाद, जो कि एक, एक पुस्तक रही है टी एस इलियट, उसका जो उन्हें अनु, अनुवाद है मरु प्रदेश और अन्य कविताएं 1960 में देखने को मिलता है। उसके बाद उनका जो दूसरा कविता संग्रह था एक गैर रोमानी समय में, उनका एक और कविता संग्रह आया जिसमें बहुत सारी कविताओं का संग्रहण किया उन्होंने, वो 1970 में प्रकाशित हुआ। और एक और उनका काव्य संग्रह आया था खुद अपनी आंख से, एक और आया था जो कि 1978 में प्रकाशित हुआ। फिर चौथा उनका आया सबकी आवाज के पर्दे में, वो उन्नीस सौ चौरानवे में प्रकाशित हुआ। फिर एक और आया पांचवा पिछला बाकी, और छठा आया काल और अवधि के दरमियान, ये इनका कब प्रकाशित हुआ था, ये इनका पांचवा और छठा था। और उसके बाद एक समीक्षा पुस्तक उनकी आई थी जिसका नाम था आलोचना। इसमें जो है इस पुस्तक में जो है उन्होंने बाकी अन्य कवियों की और जो जिस जिस विषय पर इन्होंने इस पुस्तक में लिखा है उस विषय पर जो है इन्होंने क्रिटि जो क्रिटिसिज्म होता है, जो किया जाता है आलोचना है, वो इन्होंने करी थी। और इनकी जो पहली किताब है इसकी उन्नीस सौ तिरासी में प्रकाशित हुई थी। ये उनकी कुछ रचनाएं थी। इन रचनाओं में से आप कम से कम चार या पांच रचनाएं जरूर लिखेंगे। उसके बाद फिर हम इनका देखेंगे एक बार साहित्य परिचय। साहित्य परिचय में उन्होंने विदेशी कविताओं का हिंदी तथा हिंदी अंग्रेजी अनुवाद अत्यधिक किया है। अभी हमने ऊपर पढ़ा है कि जो Vishnu Khare जी हैं उन्होंने एक ट्रांसलेटर के रूप में भी कार्य किया है। तो उन्होंने क्या किया है, हिंदी और हिंदी अंग्रेजी अनुवाद, हिंदी जो काव्य संग्रह है उनका अनुवाद अंग्रेजी में या अंग्रेजी काव्य संग्रहों का जो अनुवाद है वो हिंदी में उन्होंने किया है।
उसके बाद उनको फिनलैंड से राष्ट्रीय सम्मान Knight of the Order of the White Rose के नाम से सम्मानित किया गया। ये फिनलैंड का एक जो है पुरस्कार है जो साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, इनको उस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और इसके बाद रघुवीर सहाय सम्मान मिला, शिखर सम्मान मिला, हिंदी अकादमी सम्मान मिला, दिल्ली का साहित्यकार सम्मान मिला, मैथिली शरण गुप्त सम्मान जो है इनको इतने सारे सम्मानों से जो है सम्मानित किया गया। तो जो उनके पुरस्कार है उन पुरस्कारों में से कम से कम दो या तीन पुरस्कार आप अपने जो पेपर आएगा उसमें आप जरूर लिखेंगे। इनकी कविताओं में जड़ताओं और अमानवीय स्थितियों के विरुद्ध सशक्त नैतिक स्वर की अभिव्यक्ति है। जो इन्होंने अपनी कविताएं की है उसमें जड़ताओं मतलब किसी चीज की अगर उत्पत्ति हो रही है तो वो कहाँ से हो रही है, उसकी वजह क्या है, कि अगर स्वतंत्रता हम, हम गुलाम बने तो उस गुलामी की उत्पत्ति कहाँ से हुई, इस प्रकार की जो चीजें हैं वो उनकी कविताओं में देखने को मिलती हैं। और अमानवीय स्थितियां जो मानव के साथ जो है उसके बिल्कुल विपरीत जो व्यवहार किया जाता है, वो जो स्थितियां होती हैं जो पनपती हैं उस समय, तो उसका जो एक लेखन है इनकी कविताओं में जो देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जो है विष्णु खरे जी का जीवन परिचय खत्म होता है। उसके बाद अब हम इनसे जो जुड़ी हुई कविता है एक बार हम उसके बारे में जानेंगे। इनकी कविता का जो शीर्षक है वो है Ek Kam. पहले तो इसका शीर्षक और उसके बाद जो है इनकी कविता। Ek Kam जो कविता है ये ना स्वतंत्रता के बाद जो हमारा जब भारत देश आजाद वो गुलाम था तो उस समय जब हमारा देश उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ तो उसके बाद की जो स्थितियां थी उनके आधार पर इस कविता का जो चयन है वो किया गया है। और इस कविता में कुछ इन चीज़ों को लिया गया कि जब स्वतंत्रता के बाद बहुत सारे लोग ऐसे थे जिन्होंने धोखाधड़ी करी, जिन्होंने बुरे काम करके अपने आप को जो है उन्नति के शिखर पर ले गए, और कुछ लोग ऐसे थे जो धोखाधड़ी नहीं कर पाए, झूठ नहीं बोल पाए, तो वो लोग जो है ईमानदारी से अपना जो जीवन बसर है वो किस प्रकार से करते रहे होंगे। तो इन दोनों के बीच में जो बात है वो इस कविता में कही गई है। तो एक बार हम कविता पढ़ेंगे, उसके बाद फिर हम आगे इसके बारे में और भी ज्यादा बारीकी से जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से इतने लोगों ने इतने तरीकों से आत्मनिर्भर, मालामाल और गतिशील होते देखा है कि अब जब आगे कोई हाथ फैलाता है पच्चीस पैसे, एक चाय या दो रोटी के लिए, तो जान लेता हूं मेरे सामने एक ईमानदार आदमी, औरत या बच्चा खड़ा है। ये एक छोटा सा पद्यांश है इस कविता का पहला पहला, जो कि पद्यांश करने से पहले मैं आपको इसका प्रसंग बताना चाहूंगी। इसका हम सबसे पहले प्रसंग करेंगे।
तो प्रसंग हम करेंगे कि जो प्रस्तुत पंक्तियां हैं हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक अंतरा में Ek Kam नामक कविता से उद्धृत की गई हैं, जिसके रचयिता विष्णु खरे जी हैं। इन पंक्तियों के माध्यम से विष्णु खरे जो है स्वतंत्रता के बाद की स्थिति में ईमानदार और जो धोखाधड़ी वाले लोग होते हैं उनके ऊपर बात कर रहे हैं। उसके बाद हम इसका अर्थ जानेंगे। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से इतने लोगों ने इतने तरीकों से आत्मनिर्भर, मालामाल और गतिशील होते देखा है। देखिए, जब हमारा भारत देश आज़ाद हुआ था ना, उस समय ना भारत देश के सामने बहुत सारी चुनौतियों का सामना था। सबसे पहले चुनौती तो ये थी कि गरीबी, जो हमारा भारत देश उस समय बहुत गरीब था, एकदम से स्थिति बिल्कुल विपरीत हो गई थी। और दूसरा है कि जो जाति प्रथा थी कि मतलब एक साथ बहुत सारे धर्मों को, हमारा क्योंकि भारत देश बहुत सारे धर्मों का देश है, तो एक साथ बहुत सारे धर्मों को एक देश में समाहित करना, ये भी एक बहुत बड़ी चुनौती थी। तो सबसे पहले तो इस गरीबी को दूर करना, वो कैसे किया जाए, तो इसके बाद बहुत सारे लोगों ने स्वार्थ परकता के साथ कार्य किया और सिर्फ अपनी गरीबी दूर करने के लिए उन्होंने आ, कुछ बेईमानी का रास्ता अपनाया। आ, जो है उन्होंने अपने आप को बहुत एक ही दम से वो लोग अपने आप को ऊपर लेकर गए, चोरी चकारी की, धोखाधड़ी की, स्वार्थ के साथ कार्य किया। तो कवि यहाँ पर उन लोगों की बात कर रहा है कि मैंने जो है आज़ादी के बाद इतने लोग लोगों को बहुत सारे तरीकों से आत्मनिर्भर, खुद पर जो है डिपेंड होते हुए देखा, माला माल यानी कि पैसों से भरते हुए देखा उनको, और गतिशील होते कि भाई वो लगातार उन्नति की ओर बढ़ रहे हैं। मैंने ऐसे लोगों को जो है देखा है कि अब जो ऐसे लोग जो लगातार एक ही दम से ऊपर बढ़ गए हैं, उनके ऊपर कवि एक कटाक्ष करते हुए ये कहता है कि जो ऐसे लोग हैं ना वो ईमानदार नहीं हैं, उन्होंने बेईमानी का रास्ता अपनाया है और अपने आप को जो है उन्नति के पथ पर लेकर गए हैं और अपने आप को जो है उन्होंने मालामाल किया है या आत्मनिर्भर किया है। फिर जब बात आती है कि अब जब आगे कोई हाथ फैलाता है पच्चीस पैसे एक चाय या दो रोटी के लिए, तो जान लेता हूं कि मेरे सामने एक ईमानदार आदमी, औरत या बच्चा खड़ा है। फिर लेखक ये कहता है कि जब स्वतंत्रता के बाद अगर कोई आदमी हाथ फैला रहा है यानी कि भीख मांग रहा है, कितने के लिए, पच्चीस पैसे, बहुत कम रकम, उस समय पच्चीस पैसे की वैल्यू होती थी, तो पच्चीस पैसे एक चाय या दो रोटी के लिए अगर कोई इस तरीके से हाथ फैलाता है कि पच्चीस पैसे दे दो, एक चाय दे दो, दो रोटी दे दो, तो मैं मान लेता हूँ कि इस इंसान ने कोई भी बेईमानी करके अपने आप को ऊंचा नहीं उठाया है, ये जो व्यक्ति है ये ईमानदार है। तो उसके भीख मांगने से या उसके हाथ फैलाने से उसको पता चलता है कि ये जो व्यक्ति है ये ईमानदार है। ये वाली बात कर रहा है कि मेरे सामने एक ईमानदार आदमी खड़ा है या औरत खड़ी है या बच्चा खड़ा है। इस प्रकार से वो यहाँ पर बेईमान और ईमानदार दो लोगों के बीच में बात कर रहा है। ये इसका भावार्थ होगा। उसके बाद फिर हम इसका विशेष देखेंगे। विशेष में अगर हम बात करें इसमें तो आप यहाँ पर देखेंगे कि आज़ादी के बाद की स्थिति का वर्णन किया गया है। तो सबसे पहले हम नंबर एक पे लिखेंगे आज़ादी के बाद की स्थिति का वर्णन, और नंबर दो पे जब आप देखेंगे यहाँ पर 25 पैसे या इस प्रकार के जब आप शब्द देखेंगे तो आप देखेंगे कि इसमें प वर्ण की आवृत्ति के कारण आपको अनुप्रास अलंकार देखने को मिलेगा। दूसरी चीज ये, तीसरा ये कि अब आप देखिए यहाँ पर अब जब, जब इस प्रकार के आपको शब्द देखने को मिलते हैं तो आप ये कह सकते हैं कि इसमें तुकांत शब्दों का इस्तेमाल किया गया है, एक जैसे दो शब्द हैं, तो आप इस प्रकार से जो इसका विशेष है वो आप पूरा करेंगे। ये हमारा भावार्थ है जो हमने लिखा हुआ है। उसके बाद हम जाएंगे अपने अगले पद्यांश पे। अगला पद्यांश शुरू करते हैं। मानता हुआ कि हाँ मैं लाचार हूं, कंगाल या कोढ़ी, या मैं भला चंगा हूं और कामचोर और एक मामूली धोखेबाज हूं, लेकिन पूरी तरह तुम्हारे संकोच, लज्जा, परेशानी या गुस्से पर आश्रित, तुम्हारे सामने बिल्कुल नंगा, निर्लज और निराकांक्षी मैंने अपने को हटा लिया है हर होड़ से। मैं तुम्हारा विरोधी, प्रतिद्वंदी या हिस्सेदार नहीं हूँ। मुझे कुछ देकर या ना देकर भी तुम कम से कम एक आदमी से तो निश्चिंत रह सकते हो। ये हमारा दूसरा पद्यांश है। तो यहाँ पर कवि क्या कहना चाह रहा है कि मानता हुआ, मानता हूं कि हाँ मैं लाचार हूं। ये उन लोगों के बारे में बात हो रही है जिन लोग, जो लोग मालामाल नहीं है और जो लोग जो है हाथ फैलाकर जो है काम कर रहे हैं, उनके बारे में बात हो रही है कि वो लोग कहते हैं कि हाँ हम मानते हैं कि हम लाचार हैं, हमारे पास कुछ भी नहीं है, हाँ कंगाल भी है, कोढ़ी भी है, हमारा जो शरीर है वो भी ढंग से काम नहीं कर रहा है, या मैं भला चंगा हूँ और कामचोर हूँ। तो इसके दो ही कारण हो सकते हैं कि अगर मैं मालामाल नहीं हूँ तो एक तो ये चीज़ कि हाँ भाई मैं काम कर नहीं सकता, एक तो ये चीज़ कि भाई उसका जो शरीर है वो खराब हो गया या उसका शरीर काम कर नहीं पा रहा। दूसरी ये चीज़ कि उसका शरीर तो काम कर पा रहा है लेकिन वो जो इंसान है वो कामचोर है, वो काम करना नहीं चाहता। यहाँ पर दो ही चीज़ें हैं। तो वो कहता है कि हाँ मैं मानता हूँ कि मैं कंगाल हूँ, मैं लाचार हूँ कि मेरे पास कुछ भी नहीं है, मैं कोढ़ी हूँ शरीर से भी, हाँ मैं भला चंगा भी हो सकता हूँ, लेकिन अगर मैं भला चंगा हूँ तो मैं कामचोर हूँ, इसलिए मैं मालामाल नहीं हूँ, और अगर मैं भला चंगा नहीं हूँ तो मैं वैसे भी काम नहीं कर सकता, जिसकी वजह से मैं मालामाल नहीं हूँ। तो यहाँ पर दो बातें हैं। या हो सकता है कि मैं एक मामूली धोखेबाज भी हूँ, मैं हल्की फुल्की सी धोखाधड़ी कर लेता हूँ, लेकिन पूरी तरह से तुम्हारे संकोच, लज्जा, परेशानी या गुस्से पर जो आश्रित, यानी कि मैं पूरी तरीके से, मतलब तुम अगर मुझे देते हो तो मेरा पेट भर जाता है, तुम मुझे नहीं देते हो तो मेरा पेट नहीं भरता है, मैं पूरी तरीके से तुम्हारे गुस्से पर आश्रित हूँ। क्योंकि कई बार जो लोग भीख मांगते हैं, दूसरे जो लोग उनको भीख देते हैं वो उनके ऊपर चिल्लाकर भी चले जाते हैं, तो इस तरीके से होता है। तो मैं पूरी तरीके से तुम पर आश्रित हूँ।
तुम्हारे सामने बिल्कुल नंगा, निर्लज और निराकांक्षी, और मैं तुम्हारे सामने हूँ, ना मेरे पास पहनने के लिए कपड़ा है, ना मैं निर्लज अर्थात जिसके पास जो शर्म होती है वो नहीं होती, ना ही मेरे पास कोई शर्म है, मुझे भीख मांगने में भी कोई शर्म नहीं आती है, और ना ही और मैं निराकांक्षी हूँ, यानी कि जिसकी कोई इच्छा नहीं होती है, जिसके मन जिसकी जो विशेष होती है वो खत्म हो जाती है, वो निराकांक्षी होता है। तो मैं बिल्कुल निराकांक्षी हूँ, मेरी कोई भी इच्छा नहीं है, मुझे मालामाल नहीं होना है, मैंने अपने को हटा लिया है हर होड़ से। तो जो ईमानदार व्यक्ति है वो कहता है कि मैंने अपने आप को, जो मार्केट में कंपटीशन चल रहा है ना आगे निकलने की होड़ का, मैंने अपने आप को उस कंपटीशन से, उस होड़ से हटा दिया है। मैं तुम्हारा विरोधी, प्रतिद्वंदी या हिस्सेदार नहीं हूँ, और ना ही मैं तुम्हारा जो है ऑपोजिशन जो है मैं उसमें बन रहा हूँ, तुम्हारा मैं विरोधी बन रहा हूँ, ना मैं तुम्हारा प्रतिद्वंदी मतलब कि जो पलट कर वार करे, ना ही मैं तुम्हें पलट कर वार करने वाला हूँ, और ना ही मैं तुम्हारे किसी आगे बढ़ने में किसी पद पर या किसी मंजिल जब तुम पाने की जंग में आगे निकलोगे तो मैं उसका हिस्सेदार हूँ। मैं इनमें से तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं हूँ, मेरी तरफ से तुम निश्चिंत हो जाओ। मुझे कुछ देकर या ना देकर भी तुम, अगर तुम मुझे मेरी भीख में कुछ दे देते हो तभी भी ठीक है, अगर तुम मुझे मेरी भीख में कुछ नहीं देते हो तो भी तुम कम से कम एक आदमी से तो निश्चिंत रह सकते हो कि तुम कम से कम एक आदमी के तो बिल्कुल छोड़ दो कि एक आदमी तुम्हारे आगे कंपटीशन में आएगा और वो आगे निकलने की होड़ करेगा, कुछ भी नहीं है। वो आदमी जो है जैसा है, चाहे वो कामचोर है चाहे वो कोढ़ी है, वो अपनी ज़िंदगी जैसी जी रहा है वो वैसी ही जिएगा, वो तुम्हारे आगे कंपटीशन में नहीं आना चाहता। ये इसका भावार्थ था। अब एक बार हम इसका जो है देखेंगे यहाँ पर कि प्रस्तुत काव्य पंक्तियों में कवि विष्णु खरे अपने आप को लाचार, कंगाल और फकीर कहते हैं और कहते हैं कि मैं खुद इतना गरीब हूँ कि जो व्यक्ति मेरे सामने आकर हाथ फैलाता है मैं उनकी कोई भी मदद नहीं कर सकता। कवि खुद को कामचोर कहते हुए कहते हैं कि अगर मैं आगे बढ़ने की होड़ में रहता और बहुत सारे पैसे कमाता तो शायद मैं आज इन लोगों की जो मदद है मैं वो कर पाता, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर पाया, इसीलिए कवि को थोड़ा सा अफसोस हो रहा है। और कवि को एक तरफ जहां बेईमानी करने वाले लोगों के ऊपर शर्म आ रही है, वहीं दूसरी ओर कवि को उन लोगों से सहानुभूति होती है जो ईमानदारी के पथ पर चलते हैं और अपना पेट भर रहे हैं। उसके बाद कवि को इस बात का अफसोस होता है कि वह ऐसे लोग जिन्हें सच में मदद की आवश्यकता है उनकी मदद नहीं कर पा रहे। कवि इस वक्त खुद ही एक फकीर की भांति जो है जिंदगी बिता रहे हैं। ये इसका भावार्थ था। उसके बाद हम इसका एक बारी विशेष देखेंगे। अगर मैं इसका विशेष की बात करूं तो सबसे पहले ये लिखेंगे कि जो है एक गरीब जिस प्रकार से अपना जीवन जीता है उसके जीवन यापन के ऊपर यहाँ पर बात की गई है, नंबर एक। नंबर दो, अगर हम यहाँ पर लिखेंगे तो भाषा जो है सरल भाषा का इस्तेमाल किया गया है।
सरल भाषा का इस्तेमाल किया गया और शब्दों में जो है प्रवाहमयता आपको देखने को मिल जाती है यहाँ पर। तो आप इसका ये जो विशेष है इस प्रकार से लिखेंगे। उसके बाद जो हमारी ये कविता है, इस कविता का यहाँ पर अंत होता है। और अब हम एक बार इस कविता से जुड़े हुए जितने भी मूल्यांकन के लिए प्रश्न हैं जो कि हमारी परीक्षा की दृष्टि से जरूरी है, एक बार हम उन प्रश्नों पर बात करेंगे। चलिए एक बार शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न रहेगा, कवि ने लोगों की आत्मनिर्भर, मालामाल और गतिशील होने के किन तरीकों की ओर संकेत किया है, अपने शब्दों में लिखिए। यहाँ पर हमें बताना है कि लोग जो है किन तरीकों से आत्मनिर्भर हुए हैं, मालामाल हुए हैं या फिर गतिशील हुए हैं, हमें उनके बारे में लिखना है। पहला उत्तर, कवि कहते हैं कि किन लोगों ने खुद को आत्मनिर्भर, मालामाल और गतिशील बनाने के लिए बेईमानी का रास्ता जो है वो चुन लिया है, क्योंकि ईमानदारी के रास्ते पर चलना इतनी जल्दी मालामाल होना संभव नहीं था, तो उन्होंने बेईमानी का रास्ता चुन लिया है। लोग अपना जेब भरने के लिए कुछ भी कर सकते हैं, यहाँ तक कि किसी का खून भी कर सकते हैं। कवि उन लोगों पर व्यंग्य करते हैं जो गलत रास्ते पर निकलकर पैसे कमाने की होड़ में अपना सर्वनाश कर रहे हैं। तो ये होगा इसका। अगला प्रश्न रहेगा कि हाथ फैलाने वाले व्यक्ति को कवि ने ईमानदार क्यों कहा है, स्पष्ट कीजिए। क्योंकि जो हाथ फैला रहा है ना व्यक्ति, इसका मतलब ये है कि उस व्यक्ति ने कोई धोखाधड़ी नहीं की है, उस व्यक्ति ने कोई बेईमानी नहीं की है और वो स्वार्थ के चलते अपने आप को जो है जीवन में आगे नहीं लेकर जा रहा है और ना ही पैसे कमाने के लिए वो किसी का खून कर रहा है या किसी के घर पे डाका डाल रहा है। तो अगर वो भले ही ईमानदारी से जिंदगी बिता रहा है, लेकिन उसने कम से कम किसी के साथ गलत नहीं किया है, तो उसने जो व्यक्ति हाथ फैला रहा है क्योंकि उसके पास पैसा नहीं है, इसी वजह से उसको हाथ फैलाना पड़ रहा है, तो ऐसे व्यक्ति को उसने जो ईमानदार है वो कहा है। हाथ फैलाने वाला व्यक्ति कवि के समक्ष इसलिए ईमानदार है क्योंकि अगर वह ईमानदार नहीं होता तो शायद वह लोगों के सामने अपना हाथ नहीं फैलाता। आज वह ईमानदार है इसीलिए वह अपना पेट भरने के लिए निसंकोच लोगों के समक्ष हाथ फैला रहा है और उसके पथ पर चलकर जो है अपना पेट भर रहा है। इसका ये उत्तर होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, कवि ने हाथ फैलाने वाले व्यक्ति को लाचार, कामचोर, धोखेबाज क्यों कहा? क्योंकि हाथ फैलाने की सिर्फ एक ही वजह हो सकती है कि या तो वो काम नहीं करना चाहता और इंसान उसके पास एक बहुत ही स्वस्थ शरीर है, लेकिन वो इंसान उस स्वस्थ शरीर के होने के बावजूद भी कामचोर है, या तो एक बात है। या दूसरी बात है कि वो इंसान जो है या तो बहुत बीमार है और उस बीमारी की वजह से वो काम नहीं कर पा रहा है और काम ना करने की वजह से उसको जो है हाथ फैलाना पड़ रहा है। ये दो ही जो कारण होते हैं वो हो सकते हैं, तो इसीलिए जो है उसने उसको लाचार, कामचोर और धोखेबाज कहा है। हाथ फैलाने वाले व्यक्ति को कवि ने लाचार कहा है क्योंकि कवि के अनुसार वो भले ही कोई गलत काम नहीं कर सकते, वो गलत काम का विरोध भी नहीं करते हैं। विरोध ना करने के कारण कवि के समक्ष ऐसे व्यक्ति कामचोर और लाचार होने के साथ साथ धोखेबाज है, क्योंकि उन्होंने चुप्पी साधी हुई है और ऐसा करके वो अपने समाज के साथ धोखा करते हैं, क्योंकि उनको पता है कि जो वे लोग मालामाल होने के लिए अपने रास्ते पर निकल पड़े हैं वो धोखाधड़ी का सहारा ले रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो उन लोगों को रोकते नहीं है कि वो लोग ऐसे धोखाधड़ी क्यों कर रहे हैं, वो बस उनको करने देते हैं। तो इसकी वजह से जो है उन्होंने बोला कि वो अपने देश के साथ गलत कर रहे हैं, तो एक ये धोखेबाजी है देश के साथ।
उसके बाद मैं तुम्हारा विरोधी, प्रतिद्वंदी या हिस्सेदार नहीं से कवि का क्या अभिप्राय है, क्योंकि जो इंसान भीख मांगकर अपना गुजारा कर रहा है उस इंसान को पता है कि जो दूसरा व्यक्ति है वो आ, गलत काम भी कर रहा है, वो धोखाधड़ी भी कर रहा है, लेकिन वो व्यक्ति जो धोखाधड़ी नहीं कर रहा है, ईमानदार है, वो उसको उसके सामने वो उसका विरोध करना ही नहीं चाहता है। वो उसको बस ये है कि जो हो रहा है जैसे हो रहा है होने दो। वो अपने देश के साथ, खुद के साथ और अपने खुद के साथ भी इतना गलत करी जा रहा है कि उसको उस किसी भी चीज़ से कोई भी मतलब नहीं है। वो बस ये कह रहा है कि तुम्हें जो करना है करो, मुझे उस चीज़ से कोई मतलब नहीं है, मैं तुम्हारा कोई भी विरोधी नहीं हूँ। तो प्रस्तुत पंक्तियों के माध्यम से कवि विष्णु खरे अन्याय एवं अत्याचार में लिप्त लोगों को संबोधित करते हुए कहते हैं कि तुम लोगों को मुझसे डरने की कोई जरूरत नहीं है, मैं तुम्हारा प्रतिद्वंदी नहीं हूँ, मैं तुम्हें पलटकर कोई भी जवाब नहीं देने वाला हूँ। भाव सौंदर्य स्पष्ट करना है हमें अपने अगले प्रश्न में। जब भी भाव सौंदर्य पूछा जाएगा तो हमें उसका अर्थ लिखना है और हमें उसकी भाषा नहीं लिखनी है। शिल्प सौंदर्य में हमें उसकी भाषा लिखनी है और काव्य सौंदर्य में भाव सौंदर्य भी लिखना है और शिल्प सौंदर्य भी लिखना है। इन तीन प्रश्नों का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। पहला प्रश्न रहेगा, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से गतिशील होते देखा है। एक बार हम इन पंक्तियों की तरफ जाएंगे। यहाँ तक उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से इतने लोगों ने इतने तरीकों से आत्मनिर्भर, मालामाल और गतिशील होते देखा है कि जब स्वतंत्रता की हमने बात की बात की थी तो स्वतंत्रता के बाद उस कवि ने बहुत सारे लोगों को ऐसे देखा था जो एक ही दम से जो है आत्मनिर्भर भी हुए थे, गतिशील भी हुए थे, मालामाल भी हुए थे। तो ऐसे लोगों ने जो है बेईमानी का सहारा लिया, झूठ का सहारा लिया, स्वार्थ का सहारा लिया और जो है अपने आप को उन्नति के पथ पर वो जो है आगे लेकर चले गए थे। ये इसका अर्थ होगा। उसके बाद अगला है कि मानता हूं कि हाँ मैं लाचार हूं, एक मामूली धोखेबाज हूं। तो यहाँ पर इन पंक्तियों का भी हमें अर्थ स्पष्ट करना है। तो इन पंक्तियों के माध्यम से कवि स्वयं को व्यक्त करते हुए कहते हैं कि मैं तो इतना लाचार हूं कि उन लोगों की मदद भी नहीं कर पाता जो मेरे सामने चाय और रोटी या पच्चीस पैसे के लिए हाथ फैलाते हैं। मैं खुद ही एक फकीर की तरह जिंदगी बिता रहा हूँ। अगर मैंने बेईमानी के पथ पर चलकर पैसे कमाए होते तो शायद मैं इनकी मदद कर लेता। ईमानदारी के पथ पर है और उनके पास कोई पैसा नहीं है और ना ही उन्होंने गलत राह पर चलकर पैसा कमाने की कोशिश की है और ना ही उन्होंने ये कोशिश की कि जो लोग गलत कर रहे हैं उनका भी विरोध कर दिया जाए। उन्होंने जो चीज़ें जैसी चल रही थी उन चीज़ों को बिल्कुल वैसे ही होने दिया। तो यहाँ पर उन्होंने अपने आप को भी इस तरीके से एक मामूली धोखेबाज कहा है। अगले प्रश्न है हमारा, तुम्हारे सामने बिल्कुल लिया है हर होड़ से। यहाँ पर इन पंक्तियों के माध्यम से कवि कह रहा है कि मैं तुम्हारा कोई प्रतिद्वंदी नहीं हूँ, मैंने तुम्हें किसी भी चीज को लेकर विरोध नहीं करना है। तुम अगर मेरा पेट भर दोगे तो भी ठीक है, अगर तुम मेरा पेट नहीं भरोगे तो भी ठीक है, मुझे तुम्हारे साथ कोई भी होड़ नहीं करनी है, कोई भी प्रतिस्पर्धा नहीं करनी है। मैंने अपने आप को हर प्रतिस्पर्धा से जो है पीछे कर लिया है।
कवि अपने आप को ईमानदार लोगों के सामने कुछ भी नहीं समझता। कवि के अनुसार लज्जा रहित, इच्छा रहित व्यक्ति वह है जो किसी भी प्रकार की प्रतिस्पर्धा और टकराव की स्थिति से दूर रहना चाहता है। उसको ये लगता है कि हाँ भाई मुझे अब किसी से टकराव नहीं करना, जो जिंदगी है बस ईमानदारी के साथ, चाहे भले ही हाथ फैलाते हुए गुजारनी पड़े, हम इसको ऐसे ही गुजारेंगे। अगला प्रश्न है, उसमें हमें शिल्प सौंदर्य स्पष्ट करना है। क्योंकि इस प्रश्न में हमें शिल्प सौंदर्य स्पष्ट करना है तो हमें इसमें इसका अर्थ है कि भाषा बतानी है, तो इस चीज का भी हमें ध्यान रखना है। भाषा है अब इसकी कि जब कि अब जब कोई या बच्चा खड़ा है, एक बार हम इन पंक्तियों की तरफ जाएंगे कि अब जब आगे कोई हाथ फैलाता है 25 पैसे एक चाय या दो रोटी के लिए, तो जान लेता हूँ मेरे सामने एक ईमानदार आदमी, औरत या बच्चा खड़ा है। हमें ये बताना है इसका शिल्प सौंदर्य। तो इसका एक बार शिल्प सौंदर्य देखेंगे हम लोग। यह पंक्तियां मुक्तक छंद में लिखी गई हैं। उसके अलावा मुक्तक छंद यानी कि कवि को यहाँ पर लिखने के लिए बिल्कुल मुक्त था, उसने किसी भी शब्दों की किसी भी चीज पर उसने ध्यान नहीं दिया, वो बिल्कुल मुक्त तरीके से लिख रहा था। यह पंक्तियां बहुत ही सहज एवं सरल शब्दों में रची गई हैं। यहाँ मुहावरे का प्रयोग किया गया है और अनुप्रास अलंकार, जिसमें कि हमने इस, इसका हमने इस पर चर्चा भी की थी, 25 पैसे में अनुप्रास अलंकार है, तो हमने यहाँ पर देखा था कि अनुप्रास अलंकार का इस्तेमाल किया गया। तो जब शिल्प सौंदर्य पूछा जाए तो भाषा लिखेंगे। अगला प्रश्न है, मैं तुम्हारा विरोधी प्रतिद्वंदी नहीं हूं, तुम निश्चिंत रह सकते हो। तो यहाँ पर इसका भी हमें भाव सौंदर्य बताना है। तो कवि विष्णु खरे ने मुक्तक छंद में इस कविता की रचना की है, जिसकी भाषा बहुत ही सहज है और सरल है। यहाँ पर इन पंक्तियों की जो है ये भाषा हो जाएगी। तो ये हमारे कविता, हमने पहले परिचय किया, फिर हमने कविता की और अब, अब हमने प्रश्न जो उत्तर है वो कर लिए। और इसी के साथ जो हमारा पार्ट 5 है उसका जो पहला भाग है Ek Kam कविता, वो हमारी खत्म होती है। और जो कल हम करेंगे विष्णु खरे जी की जो सत्य नामक कविता है, हम उसके ऊपर बात करेंगे। तो आज की कक्षा हमारी यहीं पर खत्म होती है। उम्मीद करती हूँ कि बच्चों आप भी अपनी जिंदगी में ईमानदारी के साथ आगे बढ़ेंगे। हाथ नहीं फैलाना है, लेकिन जिंदगी में आगे बढ़ना, ईमानदारी के साथ हमें मन, अपनी मंजिल को पाना है। तो इसी के साथ आज की क्लास खत्म करते हैं। जुड़े रहिए padhlo india मंच के साथ। धन्यवाद।